अब तक हमने हमारी 5th exercise multiples and factors ही हमारी चल रही थी जिसमें अपने 5.1 में multiples वाले सारे questions solve कर लिये थी आज कपना रहेगा exercise number 5.2 तो इसमें हम कौन से करेंगे इसमें आज हम factors करेंगे जो हमें पिछली class में नहीं किये थी क्योंकि जब हमारी पिछली class थी उस class में हमने just only multiples ही पड़े तो आज हम factors पड़ेंगे तो देखी find the factors of the following हमें factors find out करने हैं तो देखी 7 का find क्या करना है factor ढूना है तो factor क्या होते हैं factor बचो वो number होते हैं जिसमें आप किसी भी number से divide करते हो तो वो पुरा का पुरा divide हो जाए तो 7 के factor एक तो 1 7 जो है 7 से divide होता है एक 1 से divide होता है तो इसके factor 7 equal to इसके factor लिखने है तो 1 over 7 इसके factor हो गए हो for example second देखी है 9 के factors लिखने है तो 9 equal to 9 किस-kis table में आता है 1 की table में आता है 3 की table में आता है और 9 खुद की table में आता है और 7 अपना है खुद का factor है 9 9 एक तो 1 का factor हो गया 9 की table में आता है इसके अलावा 9 जो 3 की table में आता है तो 3 हो गया 25 1 की table में आता है 25 आता 5 की table में आता है 25 और किसकी 25 फुद की table में भी आता है तो यह हो गया इसके factors तो इस परकार से आपको इस सारी factor करने तो मैंने आपको question दे दिया अब देखे question number second find the common factor of the following आपको 8 और 12 की इससे factor ढूणने जो दोनों में common होते है अब देखे पहले तो लिखेंगे हम 8 के factors 8 के factor लिखे तो 1 में आता है 2 में आता है 4 में आता है और किस में आता है और 8 में भी आता है तो यह किस की होगे यह 8 के factor अब 6 में आता है और किस में आता है और किस में आता है एक तो अब इसमें क्या देखना है इसमें आपको इसे factor देखने है जो बुंद्नों 18 और 32 के factors लिखने हैं तो 18 और 32 के factors आप देखिए यहां देखिए 18 के हम पहले करते हैं 18 के factor देखिए यहां देखिए 18 किस की table में आता है 1 की table में आता है 18 2 की table में आता है 18 3 की table में आता है 18 6 की table में आता है और किस टेबल में आता है 18 scale of 18 आता है आपके 9 की टेबल में scale of 18 आता है अपने खुद की 18 की टेबल में तो इस परकार से हमने 18 की factors लिख लिए है तो इतने आपके क्या होगे 18 के factor आपने चिसे कर लिए है अब देखे 32 के factor 32 के factor 32 1 की टेबल में आता है 2 की टेबल में आता है और 4 की टेबल में आता है और किस में आता है 6 की टेबल में आता है नई 6 में नहीं आता और इसके लावा आता है 8 की टेबल में 8 की टेबल में 32 आता है उसके लावा 16 और last 32 तो यहां देखी आप अब इन में से common factor one हो गया two हो गया यह दो इसके क्या हो गए common factors हो गए तो आपका answer क्या है गया यहां one और two इसके common factor है आगे देखिए आपके हो चुग है अब देखिए आगे question find the largest factor of 21 and 28 21 और 28 के सबसे largest factor देखने तो बच्चों आप जहानते हो, सबसे बड़ी। एक तुटि एक तुटि.वण किसको टेफल में आता है। तुटि एक तुटिवण में और 6 तुटिवण में था कर में बड़ी। यह गए तुटिवल ना है तो आपको समस् तुटिवण टेफल ना है। वोर भी डेबल को लार्जस्ट मानते हों तो इसमें 28 तो आता है 21 नहीं आता है इसके अलावा जो अपनी सेविंग की डेबल अगर आम ध्यान से देखिए तो मारे जो सेविंग की डेबल है उसके अंदर भी 21 भी आता हो और 28 भी तो इसका आंसर क्या हो गया सेविंग अब से देखा जाए तो 45 पर 75 जो है आपके 5 से भी डिवाइड हो जाते हैं लेकिन इस ने क्या राव दीवाइड हो जाए यानि आप 55 को 25 से डिवाइड करते हैं इसने चाहिए डि वीजào तो हो रहा है लेकिन आपको क्या करना है largest number देखने हैं ये 5 तो क्या smallest number है तो largest number ये सा कौन सा होना चाहिए जिसमें तो नंबर divide हो जाए पूरे ये पूरे तो इसके अलावा जो आपका 15 है यानि आपका answer क्या होगा 15 15 जो है वह एक ये ऐसा number है जो 45 और 75 से कम्प्लीटली डिवाइड हो जाता है वो भी लार्जेस्ट नंबर के साथ में स्मॉलेस्ट में 5 आ जाता है लार्जेस्ट में आगे 15 तो यहां तक आपका अंसर हो गया है आगे हैं अपना को आ यहां इसका होग्या नहीं आते हैं अब हमने क्या देखा ध्यान से हमने देखा कि हमारा दो 6 है वह लार्जेस्ट नंबर है क्योंकि इसमें 12 भी आता है 18 भी आता और 24 तो आपका क्या होने वाला आपका आंसर होने वाला 6 आगे हैं कि फाइंड दी लार्जेस्ट कॉमन फेक्टर ओफ 15, 27, 32 यह क्योशन आज आपको मैंने करने के लिए दिया यह सेम ऐसा कैसा यह लार्जेस्ट कॉमन फेक्टर डूनना है जो तीनों में आता है यहां देखें टू कैंस ओफ tı इसके हैं ससे करवा यह थार्ड कर्वा दियार्ड कर वा दिया इसके अलवे और हमंने थार्ड fully कार वार दिएthird यह कर दियो सारह क्योशन मेने आजट हो हैं अकमर 6 देख debating दो कैंस ओफ दे कुम की चैन में जर बहुर्छिया सेr दबे वा ल recap are audio ।्ट्रह नित्रा whoet mentor ? दे तो आपको को बड़ा यूटेउसिस से बरतन सबसे बड़ा नहीं इसमें यह दोनों अच्छे से आजाय नहीं, दोनों को मेजर किया जा सके तो बच्चो 10 की टेबल में 20 भी आता है 10 की टेबल में 30 भी आता है तो आपको अंसर क्या हो गया 10 आगे find the last question देखिए find the largest common factor of the following आपको 8 के factor निकालने है और 16 की ये एक question में आपको करवांगी दूसरा question आपको खुद से sort out करना है तो देखिए सबसे पहले 8 की factor लिखने 8 का factor हो गया 1 हो गया 2 हो गया और क्या हो गया 4 हो गया 8 हो गया 16 की factor क्या है 1 हो गया 2 हो गया 4 हो गया 8 और 16 ये इसके factor अब इसमें क्या है इन दोनों में से common factor दोनों में से यहां लिख देती है दोनों की common factor एक तो 1 2 4 और 8 इन दोनों का जो common factor है सही कहा आपने वन इसमें क्या है वन इसमें भी है वन इसमें भी है तो वन लिखा टू इसमें भी है तो अमने टू लिखा फोर इसमें भी है फोर इसमें भी है तो अमने फोर लिखा एड इसमें भी है तो 8 इसमें भी 8 लिखा अब यहां देखिए यहां common factor वो same यहीं हो जाएगा 1, 2, 4, 8 अब इन दोनों में जो largest है तो largest क्या है 8 तो आपका answer 8 आगे सेम इसी तरीके से आपको factor 12 है के यहां लिखने है factor 18 के इन दोनों में से common होगा वो यहां रखोगे फिर common में से जो largest होग वो आपका answer होने वाल तो इतने question आज आपकी होगे आप देखिए examination type questions examination type question है two cans of water contain 25 and 45 liter water respectively what is the measure of the largest utensils so that which can measure both cans completely एक एसा केन है sorry दो केन है से जिसमें एक में तो आता है 45 लिटर क्या लिटर वाटर तो आपको एक एसा largest utensils find out करना है जिसमें दोनों चिसे आ सेके तो यह हमारा क्या था यह सेम हमारा location 7 था यह 80 वेसा अग वैसा तो यह आज आपका mind puzzle हो गई यह आपको आप खुद से करना है find the largest common factor of 12,18 and 24 इन तीनों के factor आपको common factor ढूंडने हैं जैसे कि 12 किस में आता है 12 की टेबल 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 में आता है 18 1 período में आता है 12 1 & 12 में 5' इन में से मैंने आपको बता दिये है इन में से जो लारजेस्ट टी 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 ट्र होगा वह आपको लिख को है और अगर द्हान से देखें तो आपका 6 जो है वो लार्जेस्ट फेक्टर हो गया मैंने अभी आपको बता दिये हैं आगे फाइंड लार्जेस्ट नंबर वाइब इज थर्टी फिप्टी एन सेवंटी और डिविज्वल कम्प्लिटी तो आपको बताना है एक एसा नंबर लार्जेस्ट जो थर्टी से भी डिवाइड हो जाए तो आपका 10 जो है वो सबसे डिवाइड हो जाता है अगे राइट दी मल्टिपल्स ओफ फाइफ बिट्विट्वें 10 और थर्टी न के बिच में जितने भी मल्टिपल्स वो आपको लिखने हैं आप अच् से ज्यादा ग्रेटर ती मल्टिपल्स आपको लिखने 22 से ज्यादा जितने भी 3 के मल्टिपल्स है वो लिखने हैं फाइड लार्जेस्ट नंबर वाइब वाइब विच 15, 45 ए डिवाइड हो जाए तो आज आपका बर्ट क्या रहेगा आज आपको एक्साइस नंबर 5.2 नर जिसमें आपको 5.2 और एक्जामेशन डा क्यो जितने मैंने करवाई है या मैंने आपको करने के लिए तो आपको वडेस्त सब्सक्राइब करना हैं त prochain पिदिल exactly सब्सक्राइब करने ताकिंद वह आएक इसक्रिद्य कूरुकियर्